हेलो फ्रेंड्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। दोस्तों RAJASTHAN HIGH COURT LDC के लिए PREPOSITION के टॉप 20 क्वेश्चंस हम देखने वाले हैं, जो आपके RAJASTHAN HIGH COURT LDC के लिए रामबाण रहने वाले हैं। PREPOSITION के टॉप 20 क्वेश्चन हम देखते हुए चलेंगे। देखो मैं बता दूं आपको, ये जो PREPOSITION के क्वेश्चन है ये टॉप 50 क्वेश्चन हैं। यूट्यूब पे मैं आपको यहाँ से टॉप 20 क्वेश्चन करवा रहा हूँ। ये टॉप 50 क्वेश्चन आपको देखने हैं, DENIL CLASSES की ऐप पर आपको मिल जाएंगे। कंप्लीट कोर्स 50% डिस्काउंट में आपको मिल रहा है। जल्द कोर्स परचेज कर लें, ऑफर का फायदा उठाएं। PREPOSITION के टॉप 20 क्वेश्चंस मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हैं, अच्छे से आपको करने हैं। टॉप 50 क्वेश्चन देखने हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने हैं। DENIL CLASSES की ऐप प्ले स्टोर पर मिल जाएगी, जहां आपको PREPOSITION की क्लास में ये 50 क्वेश्चन भी मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों टॉप 20 PREPOSITION के क्वेश्चन हम देख लेते हैं। पहला है कि despite of being rich he is not happy, मतलब वो रिच है फिर भी वो हैप्पी नहीं है। Despite of being rich he is not happy. देखो 50 क्वेश्चंस हैं, PREPOSITION के क्वेश्चन है, आपको PREPOSITION की गलती निकालनी है, PREPOSITION सही लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ। तो डिस्पाइट के बाद में ऑफ लगा हुआ है, क्या ये सही है या नहीं है आपको बताना है। क्या ऑन आएगा, इन आएगा, टू आएगा, नो PREPOSITION आएगा, ऑफ सही है, क्या है आपको बताना है। डिस्पाइट के बाद में क्या PREPOSITION आएगा? डिस्पाइट के बाद में PREPOSITION नहीं आएगा। देखो डिस्पाइट के बाद तो नहीं आएगा, लेकिन इंस्पाइट ऑफ आएगा। इंस्पाइट हमेशा ऑफ लेता है, तो इंस्पाइट के साथ ऑफ, डिस्पाइट के साथ PREPOSITION नहीं आएगा। डिस्पाइट स्टडिंग, उसके बाद में आईएनजी फॉर्म आती है। डिस्पाइट बीइंग रिच बिल्कुल सही है, आईएनजी फॉर्म आती है, लेकिन डिस्पाइट ऑफ नहीं लेता। और ये मोस्ट रिपीटेड कई बार एग्जाम में आपको पिछले साल जो एग्जाम्स हुए उसमें देखने को मिल जाएगा। तो ध्यान देना, डिस्पाइट के साथ ऑफ गलत है, अच्छे से ध्यान रखना है। Kavita is angry with Ram, सही है क्या? Kavita is angry with Ram, क्या सही है क्या? एंग्री एट होगा, फॉर होगा, इन होगा या नो एरर है, क्या आपको बताना है, सही है या नहीं है? Kavita is angry with Ram सही है क्या? बिल्कुल सही है, 100% सही है। Kavita is angry with Ram, जब भी हम किसी पर्सन से एंग्री होते हैं तो एंग्री विद ही आएगा, तो बिल्कुल सही है। इसमें हम बात करेंगे नो एरर हो जाएगा, कोई एरर नहीं होगा। एक सेंटेंस है कि he is angry for your laughing at her wife, क्या ये सही है क्या? He is angry for your laughing at her wife, angry for आया, सही है क्या? बिल्कुल सही है। एंग्री फॉर एक्शन, एक्शन की बात करेंगे एंग्री फॉर ही आएगा, और जब पर्सन की बात करेंगे एंग्री विद आएगा। रट लेना अच्छे से, पर्सन की बात करेंगे एंग्री विद ही आएगा।
Our body consist in flesh, bone and blood. हमारी बॉडी किससे बनी हुई होती है? फ्लेश से बनी हुई होती है, बोन से बनी होती है, ब्लड से बनी होती है। मांस होता है, हम बात करें हड्डियाँ होती हैं, ब्लड होता है, खून होता है। तो क्या कंसिस्ट इन लेता है? क्या नहीं लेता है। कंसिस्ट तो ऑफ लेता है, कंसिस्ट के साथ हमेशा ऑफ आता है। आर बॉडी कंसिस्ट ऑफ होगा। देखो ये 50 बता रहा हूं, अच्छे से रट लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, वो मोस्ट रिपीटेड है, कई बार पूछे गए हैं। आर बॉडी कंसिस्ट ऑफ, अच्छे से रट लो, our body consist of, our body consist of flesh bone and blood. Consist of आएगा, कंसिस्ट के साथ PREPOSITION ऑफ आएगा, आपको ध्यान रखना है। The patient died dash fever, क्या आएगा? The patient died dash fever. जब भी हम डाइड की बात करेंगे, किसी बीमारी से मृत्यु हो गई, died of cancer, died of fever, तो द पेशेंट डाइड ऑफ आएगा। द पेशेंट डाइड ऑफ बिल्कुल सही होगा। The patient died of fever बिल्कुल सही होगा, डाइड ऑफ आएगा। He accused me dash silly, sorry, he accused me dash selling secret information dash the enemy. मतलब उसने मुझे, अक्यूज का मतलब किसी पे आरोप लगाना, तो उसने मेरे पे क्या आरोप लगाया? Selling secret information, secret information देना एनिमी को, शत्रु को, दुश्मन को सीक्रेट इंफॉर्मेशन देने का मुझ पे आरोप लगाया। अक्यूज्ड हमेशा साथ में ऑफ लेता है, अक्यूज के साथ ऑफ आता है, तो ही अक्यूज्ड मी ऑफ होगा। He accused me of selling secret information to the enemy, to the enemy. तो ही अक्यूज्ड मी के साथ ऑफ, इंफॉर्मेशन के साथ हम बात करेंगे टू द एनिमी, इस तरह से ये सही होगा। When she was in jail she was debarred dash send a letter even to her son. जब वो जेल में थी तब उसको डिबार किया गया, किसके लिए? लेटर सेंड करने के लिए, मतलब अपने बच्चे को भी वह अपने बेटे को भी लेटर सेंड नहीं कर सकती। तो डिबार्ड के साथ क्या PREPOSITION आएगा आपको बताना है। डिबार्ड के साथ तो फ्रॉम आएगा, और डिबार्ड के साथ जब फ्रॉम आएगा तो सेंड की जगह सेंडिंग भी हो जाएगा, डिबार्ड फ्रॉम सेंडिंग हो जाएगा। When she was in jail she was debarred from sending a letter even to her son, इस तरह से ये बनेगा। डिबार्ड की बात कर लो, अब्सटेन की बात कर लो, रिफ्रेन की बात कर लो, फ्रॉम लेते हैं। You should abstain from smoking, you should refrain from smoking, ये क्या लेते हैं? फ्रॉम लेते हैं। Debar from, abstain from, refrain from, इनके साथ फ्रॉम आता है, ध्यान रखना है।
अगला प्रश्न है, उसमें आपको बताना है क्या इसमें कोई एरर है क्या। Many people in India are dying from hunger but government seems to be ignorant of such crude fact. क्या ये सही है या गलत है, आपको बताना है। Many people in India are dying from hunger सही है या गलत है? डाइंग ऑफ हंगर होगा, डाइंग ऑफ हंगर होगा, गलत है। डाइंग फ्रॉम नहीं, डाइंग ऑफ होगा। डाइंग ऑफ हंगर आपको ध्यान रखना है। हंगर से मरना, डिजीज से मरना के साथ हम बात करेंगे, डाइंग ऑफ आएगा, लेकिन आपको ध्यान रखना है, जैसे आपसे पूछा जाए she died from over working, सही है क्या? She died from over working बिल्कुल सही है। ओवर वर्किंग आ जाए, ओवर ड्रिंकिंग आ जाए, फ्रॉम आएगा, फ्रॉम आएगा, आपको ध्यान रखना है। बाकी हम बात करेंगे डाइड ऑफ हंगर सही है। His birthday is dash next Monday, तो क्या लगाए हम, कौन सा इसमें PREPOSITION लगेगा? His birthday is dash next Monday, तो his birthday is on next Monday होगा, ऑन हम लगाएँगे, ऑन नेक्स्ट मंडे सही हो जाएगा। अगला है कि in the month of December the temperature falls dash 4 degree Celsius, कौन सा आर्टि-, कौन सा PREPOSITION इसमें आएगा? In the month of December the temperature falls below 4 degree Celsius, below होगा, नीचे होगा। जैसे हम कई बार, जैसे मान लो एसी हम ऑन कर रखी है, गर्मी के समय एसी ऑन कर रखा है, तो कई लोग बोलते हैं कि यार गर्मी लग रही है, टेम्परेचर बढ़ा। टेम्परेचर बढ़ेगा तो और गर्मी लगेगी, टेम्परेचर कम करना होता है उसको, बिलो करना होता है, तो यहाँ बिलो आएगा, आपको ध्यान रखना है। In the month of December the temperature falls below 4 degree Celsius से भी नीचे चला जाता है टेम्परेचर। अगला है the bridge dash the river was built in the year 2001, क्या आएगा? एट आएगा, ओवर आएगा, अबव आएगा या ऑन आएगा? तो the bridge over this river होगा, the bridge over this river. Bridge कहाँ है? रिवर के ऊपर है, ओवर दिस रिवर यहाँ पे सही होगा। The bridge over this river was built in the year 2001, यहाँ पे ओवर PREPOSITION आएगा। She is suffering dash fever, she is suffering from fever, suffering from होता है, she is suffering from fever, वो फीवर से पीड़ित है, फीवर से परेशान है, फीवर हो रखा उसके। She is suffering from fever, suffering के साथ फ्रॉम आता है, she is suffering from fever यहाँ सही हो जाएगा।
ऐसे अगला है she was punished dash stealing a sari. उसको पनिश्ड किया गया क्यों? साड़ी चुराने के कारण। तो she was punished dash, कौन सा यहाँ PREPOSITION आएगा आपको बताना है। तो she was punished for stealing a sari होगा। She was punished for stealing a sari, यहाँ पे फॉर PREPOSITION का हम यूज करेंगे, PREPOSITION फॉर आएगा। अगला है कि children are fond dash chocolates, fond in होगा, फॉर होगा, ऑफ होगा, विद होगा। चिल्ड्रन are fond of होता है, आदि होते हैं, एडिक्टेड होते हैं, फॉन्ड ऑफ होता है, fond of. Children are fond of chocolates होगा। फॉन्ड ऑफ, फॉन्ड के साथ कौन सा PREPOSITION लगता है? फॉन्ड के साथ ऑफ लगता है। तो children are fond of chocolates हो जाएगा। He was prevented dash going to college, क्या हम PREPOSITION लगाएँ? ही वॉज प्रिवेंटेड फ्रॉम लगाएँ, प्रिवेंटेड टू लगाएँ, ऑन लगाएँ, ऑफ लगाएँ। आपको बताना है कौन सा यहाँ PREPOSITION लगेगा। He was prevented from going to college, prevent करना, रोकना। ही वॉज प्रिवेंटेड फ्रॉम यहाँ पे PREPOSITION आएगा। He was prevented from going to college, prevented from going to college, तो प्रिवेंटेड फ्रॉम यहाँ आएगा और PREPOSITION के बाद में हम आईएनजी फॉर्म यूज करते हैं। They have quarrelled dash a piece of land, तो हम क्वारल्ड के बाद कौन सा आर्टिकल PREPOSITION लगाएँ? एट लगाएँ, विद लगाएँ, फॉर लगाएँ, ओवर लगाएँ, कौन सा PREPOSITION आएगा? तो हम बात करें they have quarrelled over a piece of land हो जाएगा। क्वारल्ड ओवर, किस झगड़ा करना, किसके लिए? भूमि के लिए, जमीन के लिए झगड़ा करना, तो quarrelled over a piece of land हो जाएगा। क्वारल्ड ओवर यहाँ पे आएगा, आपको ध्यान रखना है। अगला है he killed the snake dash a stick, सांप को मारा, किससे मारा? स्टिक से मारा, छड़ से मारा, और छड़ कहाँ है? हाथ में है, तो हम विद का यहाँ पे यूज करेंगे। He killed the snake with a stick होगा, with a stick. He killed the snake with a stick यहाँ पे सही हो जाएगा। हाथ में स्टिक है तो विद ए स्टिक होगा, आपको ध्यान रखना, विद यहाँ पे PREPOSITION आ जाएगा। Ram was beaten dash by Mohan for no reason. Ram ने मतलब मोहन को मारा, कोई कारण नहीं था मारने का, तो राम वॉज बीटन अप होगा, ऑन होगा, ऑफ होगा या PREPOSITION नहीं आएगा, आपको बताना है। तो राम वॉज बीटन अप होगा, बीटन के साथ PREPOSITION अप लगेगा। राम वॉज बीटन अप होगा, Ram was beaten up by Mohan for no reason.
Rahul is now rid dash all his troubles. जितने भी उसके ट्रबल्स हैं, हिंड्रेंस हैं, बाधाएं हैं, उससे राहुल क्या चाहता है? रिड चाहता है, छुटकारा पाना चाहता है। एक फ्रेज भी है गेट रिड ऑफ, छुटकारा पाना, गेट रिड ऑफ, छुटकारा पाना। तो रिड PREPOSITION ऑफ लेता है। Rahul is now rid of all his troubles, जितने भी उसके प्रॉब्लम्स हैं, ट्रबल्स हैं, हिंड्रेंस हैं, सबसे छुटकारा पाना चाहता है, रिड ऑफ लेगा। He agreed dash my plan, तो हम बात करें इन टू विद ऑन, कौन सा यहाँ पे PREPOSITION लगाएं। He agreed dash my plan, तो he agreed to my plan, agreed to my plan, agreed to my plan. ध्यान देना, एग्री इन किसी ओपिनियन के साथ आता है, अगर कोई ओपिनियन है उसके साथ एग्री इन आता है। एग्री टू कोई प्रपोजल है उसके साथ। ये सेंटेंस देखो, he agreed to my plan, मतलब कोई प्रपोजल है इसलिए मैंने टू यहाँ पे PREPOSITION लगाया। He agreed to my plan सही है क्योंकि प्रपोजल है तो टू आएगा। एग्री विद किसी पर्सन से हम एग्री होते हैं तो वहाँ एग्री विद आता है। एंग्री के साथ भी विद आता है, कब? I am angry with him, किसी पर्सन के साथ है, I am angry with him. ऐसे एग्री कब आता है? किसी पर्सन के साथ हम एग्री होते हैं, I am agree with you, I am agree with you, ध्यान रखना। You can't prevent me to go to the market. आपको बताना है कि ये सेंटेंस सही लिखा हुआ है या इसमें कोई दिक्कत है, कोई गलती है, कोई मिस्टेक है। You can not prevented me to go to the market, क्या सही है क्या? प्रिवेंट फ्रॉम लेता है, प्रिवेंट तो फ्रॉम लेगा और उसके बाद में आईएनजी फॉर्म भी आएगी क्योंकि PREPOSITION हो गया। You can not prevent me from going to the market होगा, प्रिवेंट फ्रॉम लेगा तो you can't prevent me from going to the market सही होगा।